जेटेट का एग्जाम डेट बताने से पहले और सिलेबस को लेकर क्या अपडेट है, सारी चीज़ बताने से पहले उन सभी कैंडिडेट्स और स्टूडेंट्स का दिल से शुक्रिया और सैल्यूट करता हूं जिन्होंने जेटेट के सिलेबस में बदलाव के लिए अलग-अलग अफसर, शिक्षा विभाग के अफसर से और अलग-अलग शिक्षा मंत्री से लेकर आपका विधायकों से जो मिलने का प्रयास है और सिलेबस में बदलाव को लेकर जो प्रयास हुआ है, इसके लिए दिल से धन्यवाद है। तो चलिए इस वीडियो में बात करेंगे JTET SYLLABUS को लेकर जो अपडेट आई है और डेट भी आ गया है एग्जाम को लेकर, कब तक ये एग्जाम होने की संभावना है। जो भी एग्जाम आप लोग को लिया जाएगा उसके लिए ज़्यादा समय आप लोग को नहीं मिलेगा, इसलिए आपने अपनी तैयारी जारी रखिए। तो जेटेट के सिलेबस में जल्द बदलाव करने की तैयारी है। तो क्या अपडेट, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि प्रभात खबर ने इस पॉइंट को उठाया था और इसी के सहारे कल झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा में जेटेट बदलाव को लेकर स्टूडेंट की तरफ से ट्विटर कैंपेन भी चला। तो बहुत अच्छी खबर है स्टूडेंट्स के लिए कि एक प्रयास हुआ है और इस प्रयास का ये जो है परिणाम देखने को मिल रहा है कि जेटेट के सिलेबस में जल्द बदलाव लाने की तैयारी शुरू हो चुकी है। क्या कुछ कहा है तो उमा शंकर सिंह जो कि शिक्षा सचिव है, उनका क्या कहना है कि झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा के सिलेबस की विभागीय स्तर पर समीक्षा की जा रही है। सिलेबस में एनसीटीई के निर्देश के अनुरूप बदलाव करने पर विचार किया जा रहा है। स्टूडेंट्स की तरफ से लगातार मांग और लगातार ईमेल के जरिए जैक बोर्ड को अपना मैसेज जो दिया गया है, इसके बाद शिक्षा विभाग और शिक्षा सचिव यहाँ पे जो है इस चीज़ को लेकर आप जो है आ, समीक्षा करने जा रहे हैं कि किस तरह से सिलेबस जो बनाया गया है वो सिलेबस स्टूडेंट के लिए किस तरह का है और उसमें क्या चेंजेस करना है। तो बहुत जल्द आप लोगों को ये देखने को मिलेगा सिलेबस को लेकर, ठीक है। तो झारखंड राज्य में झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी जेटेट के पाठ्यक्रम यानी सिलेबस में बदलाव होगा। वहीं परीक्षा में सभी खंड में अलग-अलग क्वालिफाइंग मार्क्स लाने का प्रावधान भी समाप्त हो सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ पे आप लोग देख लीजिए, क्योंकि अलग-अलग खंड में पास करना स्टूडेंट्स के लिए एक पहाड़ जैसा है। क्योंकि सीटेट में होता है क्या है कि अगर आपका किसी एक खंड में कम नंबर भी आएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि सभी का ऑल ओवरऑल आपका नंबर दिखाया जाता है। अगर आप जनरल से हैं तो 90 और अगर आप एस टी एस सी या ओ बी सी से है तो 82 अगर आप मार्क्स लाते हैं 150 में से तो आप क्वालिफाई माने जाते हैं। लेकिन यहाँ पे जेटेट जो है पास करना और क्वालिफाई करने के लिए आपको अलग-अलग खंड में जो है पास करना अनिवार्य किया गया है। तो इसमें भी बदलाव होना चाहिए और ये बदलाव को लेकर भी समीक्षा की जा रही है। इसके बाद अगला पॉइंट देखिए कि शिक्षक पात्रता परीक्षा और एनसीटी की गाइडलाइन के अनुरूप होगी और यही हमारी डिमांड है। जो सीटेट के तर्ज पर जे सीटेट ली जाती है उसी के अनुरूप जेटेट लिया जाए, इससे ही स्टूडेंट्स का भी भला होगा और स्टूडेंट्स अपनी तैयारी करके जेटेट जो सात साल बाद लंबे इंतजार के बाद हो रही है इसमें शामिल हो पाएगा। तो शिक्षा विभाग का बहुत बहुत शुक्र शुक्रगुजार रहेंगे अगर इस चीज़ को बदलाव करे और जेटेट के सिलेबस में बदलाव करके स्टूडेंट्स को राहत दे, ताकि स्टूडेंट्स जो एक लिमिट होते हैं, जो एनसीटी का गाइडलाइन है उसके अनुरूप सिलेबस जारी करके स्टूडेंट को तैयारी करने का मौका दे और स्टूडेंट्स एग्जाम दे सके, ठीक है। और एग्जाम डेट आ गया है। एग्जाम डेट जो बताया जा रहा है वो आपको बता दें कि सितंबर के लास्ट वीक में, ठीक है, सितंबर के लास्ट वीक में ये एग्जाम कंडक्ट हो सकता है या फिर अक्टूबर के फर्स्ट वीक में। अभी तक जो अपडेट है यही है, बाकी आने वाले दिन में जैसे जैसे अपडेट आएगा आप लोगों को बताया जाएगा। सितंबर के लास्ट वीक या तो अक्टूबर का फर्स्ट वीक आप लोग ध्यान रखिएगा, इसी के अंदर अंदर आप लोगों का एग्जाम होने की, JTET होने की संभावना है। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को पूरा देखने के लिए।